कि यारे मुच्व नमश्कार कि जस्ट क्या मैं लाइव आच चुका हूं कि जस्ट मैं अभी जस्ट रूम पे आया हूं और एक्जाक्टली लाइव आने का विशेश कारण अभी आप कि जस्ट तो तीन दिन पहले एक बहुत ही ग्रैंट फेलिशिटेशन हुआ था और बहुत सारे लोग उस दिन सम्मानित किये गए थे अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल से यह सेलेक्शन अड़ा के हिस्ट्री में और इलाहावाद के भी हिस्ट्री में इस तरीके का एक ग्रै लोगोंने शेयर किया उस दिन जब फंशन कंप्लीट हुआ था तो एक चीजे दिमाग में हम सारे टीचर्स के दिमाग में आई थी कि आज हजारों नों की जिंदगी बतलेगी और यकली उसी कड़ी में पहली कड़ी आ गई है और बहुत ही सांदार शुरुआत हुआ हुआ दोहजार तेइस तो सेलेक्शन अड़ा का माइन ब्लोइंग साल जा रहा है बहुत सांदार शुरुआत हुआ शुरुआत हुआ कल साम को एलाइसी एडियो का रिजल्ट आया तो बहुत फेस्बुक पे ना देख पाया और ना ही उतना वाट्सैप में देख पाया तो मॉनि आँ हो चुकी है साम को सारे मेरे पास आचुके है और सारे लोगों ने अपना रिस्पांस मेरे पास शेयर कर दिया है ठोड़ा सब्समेरा चेंज हो गहे और जो हमारे पास आया है वह बहुत ही सांदार रिजल्ट आया फिलाहल फाइनली फॉर्टीवन कैंडिट्च्ट हो के लिए 41 का सेलेक्शन होना मतलब it is really a daydream for the whole family of selection लेकिन हम सारे लोग दिंडात मेहनत कर रहे हैं और मेहनत करने के वज़ा से जितने भी लोग सेलेक्ट हो रहे हैं उसमें बड़ी खुशी मिल नहीं हम लोग को अब उनकी एक कड़ी और बाकी है तो पहले तो बहुत सारे लोग जितने लोग सेलेक्ट हो उनको बहुत धेल सारी बदाई गेले तो बहुत बाइंट वीघ्याटक टूरांच कुप चुब हैं जो सबस्क्राइब नहीं भी बहुत और बाकी और उसके लिए मेहनत करना भी बहुत जरूरी है तो आपका जो पिर से आनाउंस करूंगा इंटर्वियू का मैं रिमाइंड कर पा रहा हूं दो तारीक है है और उस दिन से आपका इंटर्व्य बैज स्टार्ट होगा और इस बार हम सारे लोग बहुत सारी चीज़ें उसमें करेंगे इंटर्व्य को कई पैलों में डिवाइट करने के कोशिज किया जा रहा है और बहुत ही सांधार इंटर्व्य होगा पिशली बार जो रिजल्ट आये था उसमें लगवग 90 प्लस पर्सेंट लोग सेलेक्ट होए थे और इस बार भी यही कर रहे हैं कि 90 पर्सेंट से ज्यादा लोग सेलेक्ट हो इस बार यह बहुत ही सांधार निउस था और उसी ग्रैंड निउस को आप सारे लोगों से डिलीवर करने के लिए ज हम 41 इक तालीस इस्षण करें टालीस के तालीस सेलेक्ट हो जाए और हम लोगे लेज सारी सब्कामना आप सारे लोग के साथ हैं देखते हैं क्या होता है चलिए कमरकस लीजे और यह आपको करना तो आप ही को प्यारे पच्छों करना तो किसी और को नहीं है आम सारे लोग पूछते हैं कि दर से जाना हम लोग राश्ता दिखाने वाले एक राति इंधवरी शाप का सेर याद आरा है कि न किसी हम नसी न किसी हम सफर से निकलेगा यह हमारे पाओं का काटा है साहब यह खुद हमी से निकलेगा तो आप जीवन में जो भी करेंगे उसके लिए आपको ह पूल एंसो रिस्पॉंस्बिल्टी अपने आपको ही लेना पड़ेगा और आपको मेनत करना पड़ेगा तो बस लग जाए किलाफ अपने के लिए अप सारे लोग का नहीं हुआ है उनको बिल्कुल चीनता करने जुरूत नहीं है हर एक इंसान का समय आता है बस एक समय की बास समय आता है उस समय का इंतिजार करते रही मेंख करते रहे इस सो चाहेगा तो अपके घर की दरवाजे के सामने उस खुशी की दस तक जरूर आएगी बस मेरत करते लिए तो बस सुभ्कामनाओं के साथ रात का आप सारे लोगों को नमस्कार करके हिमन से आफ लाइप जा रह